Pop Kaun web series का तीसरा एपिसोड शुरू होता है मलिक के घर से, जहां रानी डॉक्टर बनकर उसके कुत्ते का इलाज करने जाती है और तभी सादिक उसे मारने आ जाता है। मलिक उसे अपने कुत्ते का डर दिखाता है, पर सादिक को बचाने रानी आ जाती है और फिर शुरू होता है हंसी का डोज। कुत्ता रानी को लिटाकर घर के बाहर कर देता है, फिर सादिक के पीछे पड़ जाता है। सादिक खुद को बचाने पूरे घर में भागता है। एंड में कुत्ता रुक जाता है, पर वो भी अटैक से मर जाता है। जैसे ही सादिक मलिक को मारने आता है तो वहाँ सुल्तान के पिता आकर बताते हैं कि सुल्तान तुम्हारा बाप नहीं है। फिर गाना शुरू होता है, बता बंदे तू किसका बाप है, बाप है तो फिर कौन बाप है। गाना खत्म होने के बाद सादिक का दादा बताता है कि कहानी उन्नीस सौ सतासी की, जब उसका बेटा सुल्तान गफूर के ढाबे पर काम करता था। एक दिन ब्रिज किशोर उसके ढाबे पर आया था। उसी ने एक आदमी भी एक बच्चे के साथ। अचानक से वहाँ दंगे शुरू हो जाते हैं। वो आदमी उस बच्चे को सुल्तान के हाथ में देकर चला जाता है। दंगे खत्म होने के बाद गफूर का कुछ नहीं पता चलता, इसलिए उसने उस बच्चे को यानी सादिक को अपना लिया और ढाबे में आग लगने की वजह से मंत्री जी के यहाँ बॉडीगार्ड का काम करने लगा। यानी कि सादिक की रियल पहचान मुसलमान ही नहीं होती। सादिक के दादा ने ये बात पहले लालच के कारण नहीं बताई थी, क्योंकि सादिक दादा के लिए fridge, TV, AC, washing machine ला रहा था। आगे दादा बताते हैं कि गफूर मियाँ तो अल्लाह को प्यारे हो गए, पर उनका बेटा वसीर बड़बोला जिंदा है, जो तुम्हें तुम्हारे असली बाप के बारे में बता सकता है। फिर साहिल अपने दोस्त फोरजी के साथ उससे मिलने निकल जाता है। यहाँ एंट्री होती है तुषार कपूर की, जिसने वसीर बड़बोले का रोल किया, वो भी अपनी गोलमाल मूवी वाले कैरेक्टर की तरह। बशीर यानी तुषार दोनों को उसके बाप के बारे में बताता है, जिसका नाम डॉक्टर करतार सिंह होता है और वो एक सिख होता है, यानी कि साहिल की ये थर्ड बाप है जो कि एक सिख है। दूसरी तरफ उसी डॉक्टर की क्लिनिक पीहू अपने दादा का चेकअप कराने लाती है और दो लड़कियों की शर्त के चक्कर में डॉक्टर से फ्लर्ट करने लगती है, पर डॉक्टर बहुत सीधा साधा होता है। पीहू की फ्लर्टगिरी का उस पर कोई असर नहीं होता। बलवान मलिक के साथ मिल साहिल का कम सादिक को मारने का प्लान बनाता है। अगले दिन साहिल पीहू के साथ धूमधाम से डॉक्टर करतार से मिलने जाता है। फिर साहिल डॉक्टर करतार को चिल्लाकर पापा जी बुलाता है। अब फोर्थ एपिसोड में डॉक्टर को देख पीहू फौरन अपना मुंह छिपा लेती है। साहिल बचपन की कहानी बताता है कि मैं आपका खोया हुआ बच्चा हूँ, जो दंगे की वजह से गफूर मामा के हाथ से दूर हो गया था। साहिल को देख डॉक्टर डॉक्टर करतार खुश होता है। अब उसका नाम होता है सुखी। यहाँ सुखी अपनी माँ सतवंत कौर से मिलता है, वो भी सुखी को देख इमोशनल हो जाती है। पीहू पूरे टाइम घूंघट करे रही होती है। सुखी की माँ पीहू को देखकर बहुत खुश होती है। फिर तीनों फैमिली रीयूनियन मनाते हैं, गुरुद्वारा मत्था टेकने जाते हैं। सुखी अपने माँ बाप को पीहू के घर केबीसी से मिलाने ले जाता है। पीहू उनके सामने फिर से घूंघट में आती है। पीहू को घूंघट में देखकर सब सरप्राइज हो जाते हैं और घूंघट हटाने को कहते हैं, पर पीहू नहीं हटाती तो रानी पीछे से आकर हटा देती है। डॉक्टर कहता है जैसे ही पीहू को देखता है तो हंसते हुए शॉक्ड होकर केबीसी को कहता है कि ये शादी नहीं हो सकती।
शादी कैंसिल सुन सुखी अपने पापा जी को साइड ले जाकर पूछता है कि आप शादी के लिए मना क्यों कर रहे हो? तो डॉक्टर उसे बताता है कि ये वही क्लिनिक वाली लड़की है जो मुझसे फ्लर्ट कर रही थी। तो सुखी पीहू को बुलाकर अपने आप को डिफेंड करने को कहता है। पीहू बहाना बनाकर कहती है कि मैं तो बस आपका टेस्ट ले रही थी कि आपका कैरेक्टर सही है या नहीं, ताकि मैं अपने पापा जी को बता सकूं। ये सुन सुखी और करदार को थोड़ी राहत मिलती है और शादी के लिए मान जाते हैं। फिर सुखी और पीहू का रोमांटिक गाना होता है। दूसरी तरफ बलवंत और मलिक बम को सुखी की गाड़ी में लगा देते हैं और उनका पीछा करने लगते हैं। रास्ते में स्पीड ब्रेकर के कारण सुखी की गाड़ी से बम गिर जाता है। जहां गिरता है उसी जगह बलवंत मलिक की गाड़ी रुक जाती है और बटन दबाने से उन्हीं की गाड़ी के नीचे गिरा बम फट जाता है। फिर दोनों हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। हॉस्पिटल में रानी नर्स का गेटअप कर उन्हें आइडिया देती है कि सुखी को मारने से अच्छा है उसकी सबसे प्यारी चीज़ यानी पीहू को मार डालो। ये आइडिया सुन मलिक के दिमाग में एक और आइडिया आता है कि उसकी सबसे प्यारी चीज़ वो लड़की नहीं बल्कि उसका बाप है, तो उसे मारना होगा। फिर दोनों डॉक्टर को किडनैप कर लेते हैं और बलवंत सुखी को फ़ोन कर किडनैपिंग के बारे में बताता है। ये सुन सुखी अपनी माँ के साथ फ़ौरन बताए लोकेशन पर पहुंचता है और बाकी लोग भी पहुंच जाते हैं। मलिक और बलवंत डॉक्टर करतार को गन पॉइंट पर रखे होते हैं। जैसे ही वो माने जाते हैं, डॉक्टर फ़ौरन चिल्लाते हुए वही कहता है कि मैं सुखी का बाप हुई नहीं। ये सुन सुखी का दिल फिर टूट जाता है। यहाँ असली बाप तो नहीं मिलता पर असली माँ जरूर मिल जाती है और वो सतवंत कौर ही होती है।